हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा सैमसंग Galaxy Y55 के बारे में। तो सैमसंग Galaxy Y55 के बारे में कुछ डिटेल्स यहाँ पर लीक होकर सामने आ चुका है, या फिर आप लोग कह सकते हैं कि Y55 का पूरा जो स्पेसिफिकेशन है वो यहाँ पर निकल के सामने आ चुका है। रही बात तो ये कन्फ्यूजन अभी भी क्रिएट हो चुका है और अभी भी ये कन्फ्यूजन सॉल्व नहीं हुआ है कि ये कोई नया स्मार्टफोन आएगा या फिर सैमसंग एफ या फिर एम सीरीज़ में इस स्मार्टफोन को लॉन्च करेगा, क्योंकि ये स्मार्टफोन सबसे पहले सैमसंग चाइना के अंदर लॉन्च करेगा, क्योंकि इस स्मार्टफोन को TENAA Certification साइट में देखा गया और नाम में भी अभी थोड़ा कन्फ्यूजन है, या तो C55 होगा या फिर Y55 होगा। नाम अभी तक क्लियर नहीं किया गया है क्योंकि बहुत सारे लोग कंफ्यूज है कि क्या नाम से सैमसंग इस स्मार्टफोन को लॉन्च करेगा। लेकिन लॉन्च सबसे पहले ये स्मार्टफोन आप लोगों को चाइना के अंदर देखने को मिल सकता है। 6.67 इंचेस का आप लोगों को एक ओलेड स्क्रीन मिलेगा जिसमें आप लोगों को 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलेगा। प्रोसेसर अभी तक कंफर्म नहीं कि कौन सा प्रोसेसर यहाँ पर सैमसंग इस्तेमाल करेगा, बस बताया गया कि टू गीगाहर्ट्ज का आप लोगों को ऑक्टा कोर प्रोसेसर देखने को मिलेगा। तो यही अभी तक डिटेल निकल के सामने आ चुका है। बैक साइड में ट्रिपल कैमरा का सेटअप होगा, जो प्राइमरी कैमरा है वो है 50 मेगापिक्सल का, यानी कि कोई हाई फाई कैमरा आप लोगों को नहीं मिलेगा। एक नॉर्मल जो सैमसंग के ए सीरीज के स्मार्टफोन में ही मिलता है, सेम वही कैमरा का सेटअप आप लोगों को Y55 या फिर C55 में देखने को मिलने वाला है। फ्रंट में 13 मेगापिक्सल का आप लोगों को फ्रंट कैमरा देखने को मिलेगा। एंड्रॉयड का 14 है विथ सैमसंग के वन you आई सिक्स के साथ और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट का स्कैनर मिलेगा, तो ये एक अच्छी बात है। और 5000 मिली एम्पियर की बैटरी मिलेगा और 45 वाट के चार्जर को ये स्मार्टफोन सपोर्ट करता है। अगर आप लोग इसका TENAA Certification साइट का लुक देखेंगे तो ये सिमिलर रहेगा सैमसंग के एफ फिफ्टी एफ फिफ्टी फोर की तरह, यानी कि डिज़ाइन भी लगभग आप लोगों को सिमिलर मिल रहा है। तो अभी भी कन्फ्यूजन है कि सैमसंग एक्चुअल में इस स्मार्टफोन को इंडियन मार्केट में और ग्लोबल मार्केट में किस नाम से लॉन्च करेगा। लेकिन बात रही तो चाइना के अंदर यही स्मार्टफोन या तो C55 या फिर Y55 के नाम से लॉन्च हो सकता है। अब देखना होगा क्या इंडिया में ये स्मार्टफोन M55 या फिर F55 के नाम से लॉन्च किया जाएगा या फिर एक नया सीरीज सैमसंग हमें 2024 में अपने मिड रेंज डिपार्टमेंट में देगा। ये सभी कुछ देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। लेकिन हाँ, बहुत सारे सर्टिफिकेशन साइट में इस स्मार्टफोन को देखा गया और कुछ ना कुछ डिटेल्स हमेशा इस स्मार्टफोन का निकल के सामने आ रहा है। तो उम्मीद लगाया जा रहा है कि आप लोगों को बहुत ही जल्द ये नया स्मार्टफोन अनवील होते हुए दिखेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं एक नया सीरीज अगर आता है तो डेफिनेटली थोड़ा एक्साइटमेंट रहेगा और क्या एक्चुअल में रहेगा, क्योंकि ए सीरीज की अगर हम लोग बात करें तो 2024 में बहुत सारे ऐसे जगह है जहां पर सैमसंग A55 को लॉन्च नहीं करेगा। तो कहीं ना कहीं सैमसंग का ए सीरीज अब उतना पॉपुलर नहीं है जितना ये तीन साल पहले था। तो कहीं ना कहीं मे बी सैमसंग का जो ए सीरीज है वो आप लोगों को 2025 तक ख़त्म भी होने होते हुए दिख सकता है, क्योंकि नए सीरीज यहाँ पर लॉन्च कर रहा है। तो कहीं ना कहीं सैमसंग का जो पुराना सीरीज है वो आप लोगों को बंद होते हुए दिख सकता है। तो जो भी होगा मैं आप लोगों को चैनल में अपडेट देता रहूँगा, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.